हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो आभी के टाइम में मैं किसी से पूछू कि वो गेमिंग के लिए कौन सा फोन लेना चाते हैं तो सब एक ही बात बोलते हैं या तो वो लेना चाते हैं रियल्मी नार्जो टेन या फिर रेडिमी का रेडिमी नोट नाइन प्रो दोस्तो आज हम करने वाले Realme Narzo 10 versus Redmi Note 9 Pro का full comparing video दोस्तों हम आपको बताएंगे दो नहीं फोन के सारे features के बारे में और फिर आपको बताएंगे कि कौन सा फोन है आपके लिए अच्छा और कौन सा फोन है नहीं अच्छा यह दोस्तों बीना टाइम वेश्ट के वीडियो को स्टार्ट करत ताकि आमारी हड़ वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुचे सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं दोनों इफोन के डिस्पले के बारे में अगर बात करें डिस्पले के बारे में तो दोनों इफोन के डिस्पले अच्छा है लेकिन आपको अगर बड़ा डिस्पले चाहिए तो आप रेडिमी नोट नैन पुड़ के तरफ जा सकते हैं आप बात करते हैं दोने इफान के protection के बारे में Realme नार्जो टेन में आपको Gorilla Glass 5 का protection front में देखने को मिलेगा वही Redmi Note 9 Pro में आपको Gorilla Glass 5 का protection front और back दोनों ही देखने को मिलेंगे अगर बात की जाए protection के मामले में तो Redmi Note 9 Pro आगे है Realme नार्जो 10 से आप बात करते हैं दोने फ़न के कैमरा के बारे में, तो Realme Narzo 10 में आपको बैक में क्वार्ट कैमरा का सेटप देखने को मिलेगा, जो कि ये 48MP का प्रामरी कैमरा, 8MP का अल्टरा वाइट, 2MP का देश सेंसर, 2MP का माइक्रो लैंस, साथी साथ इस फोन में आपको 16MP का सेलफी कैमरा भी देखने को मिलेगा, वहीं Redmi Note 9 Pro में आपको 40MP का फ्राट कैमरा, 8MP का अल्टरा वाइट, 2MP का 110 सेंसर, oppressor, 2MP का माइक्रो लैंस, बाक कैमरा में देखने को मिलेगा, बात की जाए फ्रांट कैमरा के पढ़े में, तो इस फोन में आपको 16MP का फ्रांट कैमरा देखने को मिलेगा, नोई फोन के कैमरां इकुली है, आप ब देखने को मिलता है वहीं Redmi Note 9 Pro में आपको 5000 की बैटरी मिलती है साथ ही साथ इसमें भी आपको 18W का Fast Charger देखने को मिलता है Redmi Note 9 Pro में आपको 50T0MH की बैटरी मिलती है जो की 5000 बैटरी की बढ़ावर है अब बात करते प्रोसेशर के बारे में Realme 910 में आपको वर्ल्डेस फर्ष्ट मेडियाटेक हिलोई G80 OctaCock processor देखने को मिलेगा जो की बैजडे 12NM पर्ट नहीं बात की जाए Redmi Note 9 के प्रोसेशर के बारे में तो इस फोन में आपको Qualcomm Snapdragon 720 OctaCock processor देखने को मिलेगा जो की बैजडे 8NM दोस्तो दोनई फोन के प्रोसेशर अच्छा है लेकिन मुझे अगर एक प्रोसेशर चुनना तो मैं Redmi Note 9 Pro के प्रोसेशर को चुनूंगा आप बात करते हैं दोनोई फोन के OS के बारे में दोनोई फोन में आपको Android 10 का OS देखने को मिलेगा आप बात करते हैं दोनोई फोन के Biometric के बारे में तो दोनोई फोन में आपको Fingerpin Sensor के साथ साथ Face Lock भी देखने को मिलेगा आप बात करते हैं दो नई फोन के RAM और ROM के बारे में तो Realme Narzo 10 में आपको एक ही वेडियंट देखने को मिलता है जो कि यह 4GB RAM और 128GB ROM तो ही Redmi Note 9 Pro में आपको दो वेडियंट देखने को मिलेंगे जो कि यह 4 प्लस 64 और 6 प्लस 128 तो यह थे दोनों ही फोन के सारे फीचर्स के बारे में अब बात करते हैं दोनों ही फोन के प्राइज के बारे में Realme Narzo 10 का प्राइज है 11,999 रुपे वही Redmi Note 9 Pro का प्राइज है 13,999 रुपे हैं दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूं कि मुझे इन दोनों फोन में से कौन सा फोन अच्छा लगा दोस्तों मुझे दोनों ही फोन अच्छा लगे अगर आपका बजट 12,000 रुपे तो आप Realme Narzo को बाइज कर सकते हैं अगर आपका बजट 14,000 है तो आप Redmi Note 9 Pro को बाइज कर सकते हैं दोस्तों आप उम्मीद करते हैं कि आज का अमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करें इस वीडियो को अपने दोस्तों खशा शेर करिए इस वीडियो के लिए इतना ही हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो